वेल Hello Everyone, कैसे हैं आप लोग? सो, आज के इस वीडियो में हम Detailed Review करने के लिए जा रहे हैं विंग्स की तरफ से हाल फिलहाल ही लॉन्च इनका एक ब्लूटूथ वायरलेस नेकबैंड का, जिसका मॉडल नंबर आ जाता है Wings Elevate. इसे आप अमेजॉन से परचेस कर सकते हैं ग्यारह सौ निन्यानवे के प्राइस पॉइंट पे। वैसे इसकी जो रेगुलर प्राइसिंग है वो तेरह सौ निन्यानवे रखी गई है, बट इस वक्त आपको थोड़ा ज़्यादा डिस्काउंट मिल जाएगा अमेजॉन पे। फ्लिपकार्ट पे भी शायद ये आपको अवेलेबल हो जाएगा। दोस्तों इसकी काफ़ी अच्छी तरीके से मैंने टेस्टिंग कंप्लीट कर ली है, तो इस वीडियो में मैं आपको बताने वाला हूं कि इसके क्या प्रोज हैं, क्या कॉन्स हैं और इसे परचेस करना आपके लिए वैल्यू फॉर मनी रहेगा या फिर नहीं रहेगा। तो दोस्तों मेरा नाम है चंदन झा और आप इस वक्त देख रहे हो JHA TECHNO, और पहली बार चैनल पर आए तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर कीजिएगा। चलिए सबसे पहले मैं आपको बताता हूं कि इसके बॉक्स में क्या-क्या कंटेंट आपको मिल जाते हैं। तो बॉक्स पे सामने एक साइड से आप देखेंगे तो काफी बड़ी फोटोग्राफ विथ Wings Elevate की ब्रांडिंग देखने को मिल जाएगी। बैक साइड में देखेंगे तो यहाँ पे आपको मैन्युफैक्चरिंग वगैरह की डिटेल मेंशन करी गई है, एमआरपी वगैरह यहाँ पे मेंशन किया गया है। बॉक्स कंटेंट की बात करें तो यहाँ पे आपको एक वन ईयर की वारंटी कार्ड देखने को मिल जाता है। उसी के पीछे आपको गाना वगैरह का सब्सक्रिप्शन यहाँ पे मेंशन किया गया है। यहाँ पे आपको एक यूजर गाइड भी मिलेगा जिसके अंदर में सारे इंस्ट्रक्शंस दी गई हैं कि इस नेक बैंड को आप किस तरीके से ऑपरेट कर सकते हैं। आपको एक माइक्रो यूएसबी चार्जिंग केबल मिलेगा इस नेक बैंड को चार्ज करने के लिए। दो एक्स्ट्रा पेयर ऑफ सिलिकॉन के ईयर टिप्स यहाँ पे प्रोवाइड कराए गए हैं और फाइनली आपको आपका मेन डिवाइस Wings Elevate यहाँ पे देखने को मिल जाएगा। अब बात करते हैं दोस्तों इसके लुक्स और डिजाइन के बारे में। तो यहाँ पे कंपनी ने मार्केट में इसको तीन कलर वेरिएंट में लॉन्च किया है। एक आता है आपका ब्लैक कलर, दूसरा आ जाता है आपका ग्रे कलर और तीसरा आता है आपका टील ब्लू कलर जो मेरे पास अवेलेबल है। अगर मैं कलर कोटिंग की बात करूं तो पूरे नेक बैंड पे आपको मैट कलर कोटिंग का इस्तेमाल किया गया है। नेक बैंड पे लेफ्ट हैंड साइड में देखेंगे तो आपको विंग्स की ब्रांडिंग करी गई है। राइट हैंड साइड में आपको सारे कंट्रोल्स मिल जाता है। उसी के साइड में आपको जो है एक माइक्रो यूएसबी पोर्ट मिलेगा इस नेक बैंड को चार्ज करने के लिए। ईयरबड पे आप देखेंगे तो ऊपर की साइड से आपको विंग्स का जो लोगो है वो प्रिंट किया गया है और यहाँ पे ईच ईयरबड जो है ना आपको एक एक यहाँ पे एक्स्ट्रा विंग्स भी प्रोवाइड कराया गया है एक्स्ट्रा ग्रिप के लिए। तो यहाँ पे आपको काफ़ी अच्छा सा डिज़ाइन और काफ़ी अच्छा सा कलर आपको मिल जाता है जिसे आप अपने गले में या फिर कानों में पहनते हो तो ये काफ़ी ज़्यादा अट्रैक्टिव लुक प्रोवाइड कराता है। खासतौर पे ये टील ब्लू कलर वाला जो इसका कलर आता है वो, तो यहाँ पे मुझे colour wise, look wise, design wise काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। अब बात करते हैं इसके बिल्ड क्वालिटी की। तो यहाँ पे आपको तीन टाइप के मटेरियल का इस्तेमाल किया गया है। इसका जो नेक बैंड है वो राउंड शेप में आपको देखने को मिलता है और जो किसी टाइप का सिलिकॉन जेल का इस्तेमाल किया गया है जो कि काफ़ी ज़्यादा सॉफ्ट और काफ़ी ज़्यादा स्मूथ आपको फील कराता है। ये फ्लेक्सिबल है तो इसे फोल्ड करके आप कहीं पर भी लेके जा सकते हैं, आ सकते हैं। जहां पे कंट्रोल्स दिया गया है ये सेक्शन मुझे लगता है कि अंदर की साइड से आपका प्लास्टिक हो सकता है, बट ऊपर की साइड से किसी टाइप का कोटिंग किया गया है जो काफी ज्यादा रबराइज्ड आपको फील कराएगा, काफी स्मूथ यहाँ पे फील कराता है। तो यहाँ पे नेक बैंड की जो बिल्ड क्वालिटी है ना वो मुझे खासतौर पे बहुत ज्यादा पसंद आया है। अगर मैं वायर की बात करूं तो वायर एवरेज है, यहाँ पे राउंड शेप का आपको वायर देखने को मिल जाता है। और यहाँ पे जो ईयरबड्स है वो दोनों ईयरबड आपको किसी टाइप का मेटल का इस्तेमाल किया गया, अब वो स्टील है या फिर एल्यूमिनियम एलॉय है वो पता नहीं मुझे, बट हाँ मेटल है जो कि काफी ज्यादा फिनिशिंग के साथ में आपको आ जाता है। तो ओवरऑल इस ईयर मतलब ईयरफोन का जो बिल्ड क्वालिटी है वो मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। यहाँ पे इस प्राइस पॉइंट पे बिग थम्स अप है, इनको इस टाइप का जो है ना बिल्ड क्वालिटी आपको प्रोवाइड कराया गया है। अब बात करते हैं इसके कंफर्ट और ग्रिप का। तो दोस्तों मैं हमेशा से यही कहता आया हूं कि कंफर्ट और ग्रिप टोटली डिपेंड करता है अलग-अलग लोगों के ईयर शेप, साइज, डिजाइन के ऊपर में, साथ में जो कंपनियां ईयर टिप्स प्रोवाइड कराती है उस पर भी। तो जब तक आप खुद पर्सनली किसी भी ईयरबड हो या फिर ईयरफोन हो, नेकबैंड हो, जब खुद पर्सनली यूज़ करेंगे तभी आपको पता चलेगा कि कैसा कंफर्ट है और कैसा ग्रिप है। मेरे केस में मैंने जो है इसको लगभग चार साढ़े चार घंटे कंटिन्यूसली भी इस्तेमाल किया और मेरे केस में काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल था, काफ़ी ज़्यादा। हाँ, मैंने जो ईयर विंग्स है उसको कंटिन्यू यूज़ नहीं किया, उसे निकाल दिया था, बट यहाँ पे जो है ना काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल था मुझे और ग्रिप भी जो है विदाउट ईयर विंग्स इसने काफ़ी अच्छा मुझे प्रोवाइड कराया। तो यानी कि आप इजीली इसको जो है ना कितना भी हेड को मूवमेंट वगैरह करेंगे तो ये आपका ग्रिप लूज नहीं करेगा दोस्तों। वहीं पे एक बार आपके कानों में फिट बैठ गया ना तो काफ़ी हद तक जो है एम्बियंट का नॉइज होता है वो ये ब्लॉक कर देता है, पूरी तरीके से नहीं करेगा बट काफ़ी हद तक ये ब्लॉक करता है। और फिट बैठने के बाद में आप 75 या 80% वॉल्यूम लेवल पे जब आप गाना सुनेंगे तो यहाँ पे आपको ऑडियो लीकेज की भी इशू पता नहीं चलेगा। हाँ, 100% वॉल्यूम लेवल पे आप जब गाना कोई सुनते हैं तो बगल में खड़ा बंदा, काफ़ी नज़दीक में खड़ा बंदा आपको जरूर पता चलेगा कि हाँ कुछ आवाज़ आ रही है, बट यहाँ पे 80-75% वॉल्यूम पे जो है आपको ऑडियो लीकेज नहीं पता चलती दोस्तों। तो यहाँ पे कंफर्ट और ग्रिप भी मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके बैटरी के परफॉर्मेंस के बारे में। तो यहाँ पे आपको जो है 110 मिली एम्पियर की बैटरी का इस्तेमाल किया गया है इसके अंदर में, और कंपनी का ये कहना है कि ये आपको फुल चार्ज होने के बाद में लगभग 8 से 10 घंटे का म्यूजिक प्ले टाइम प्रोवाइड करा देता है। अब कंपनियां पता नहीं किस वॉल्यूम लेवल पे टेस्ट करती है, 50-60 पे करती है, बट मैंने जो है इसको पहले पूरी तरीके से जो है वो चार्ज किया है, उसके बाद में 90% वॉल्यूम लेवल पे मैंने इसको कंटिन्यू जब सुनना स्टार्ट किया तो इसने मुझे 6 घंटे 45 मिनट का म्यूजिक प्ले टाइम दिया है, जो कि मुझे ऐसा लगता है कि आपका 60-70% वॉल्यूम लेवल पे आप इसे सुनेंगे तो शायद मे बी आपको 8 से 9 घंटे तक का प्लेबैक टाइम यह आपको प्रोवाइड करा देता है। तो यहाँ पे बैटरी डिपार्टमेंट वाइज जो है ना मुझे लगा है कि थोड़ा सा कम है यहाँ पे, बट फिर भी ठीक ठाक आपको परफॉर्मेंस मिल जाता है। अब बात करते हैं दोस्तों इसके Microphone के परफॉर्मेंस के बारे में। तो यहाँ पे आपको जहाँ पे कंट्रोल्स दिया गया वहीं पे आपको एक सिंगल जो है यहाँ पे Microphone मिलता है विथ एलईडी भी, दोनों एक ही जगह पे आपको मिल जाता है। तो यहाँ पे मैं आपको रियल वर्ल्ड में सुनाने वाला हूँ कि आखिर इसके Microphone का परफॉर्मेंस कैसा है।
सो गाइस, इस वक्त जो आप आवाज़ सुन रहे हो वो Wings Elevate के इंटरनल Microphone से रिकॉर्ड हो रहा है और आप साथ साथ देख सकते हो कि मैं इसे आउटडोर कंडीशन में रिकॉर्ड कर रहा हूँ। हालांकि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा क्राउड नहीं है क्योंकि मैं इसे अपने टेरेस के ऊपर रिकॉर्ड कर रहा हूँ, बट हाँ यहाँ पे काफ़ी तेज़ जो है ना विंड चल रही है, तो आप बैकग्राउंड में सुनने की कोशिश कीजिएगा कि आपको जो विंड की नॉइज़ आ रही है या नहीं आ रही। साथ में एक बात मैं आपको और बताना चाहूँगा कि ये जो आप आवाज़ सुन रहे हैं, ये आवाज़ सामने वाला बंदा जिससे आप फ़ोन कॉल पर बात करेंगे उस बंदे को इस ईयरफोन के इंटरनल Microphone से ऐसी आवाज़ सुनाई देगी दोस्तों।
अब बात करते हैं दोस्तों इसके वाटर सर्टिफिकेशन के बारे में। तो यहाँ पे आपको कंपनी ने ना तो इसके बॉक्स पे और ना ही इसके यूजर गाइड पे कहीं पे कुछ मेंशन किया गया कि किस टाइप का वाटर सर्टिफिकेशन आपको प्रोवाइड कराया जाता है। बट हाँ, इनके वेबसाइट पे और आप आप अमेजॉन या फ्लिपकार्ट पे देखेंगे तो वहाँ पे भी मेंशन किया गया कि यहाँ पे आपको I P x five की वाटर सर्टिफिकेशन प्रोवाइड कराई गई। तो मैंने इसके ऊपर में काफ़ी अच्छी तरीके से पानी के छींटे वगैरह डाले हैं। उसके बाद जब मैंने इसको यूज़ किया तो ये प्रॉपर तरीके से काम कर रहा था, यानी कि आप थोड़े बहुत जो है ना स्वेटिंग वगैरह से इससे कोई इशू नहीं होने वाला, थोड़ा बहुत पानी के छींटे पड़ते हैं तो इससे कोई दिक्कत नहीं होगी, आप जिम वगैरह में इसे ईजिली इस्तेमाल कर सकते हैं। दोस्तों बात करें कनेक्टिविटी की, तो यहाँ पे आपको ब्लूटूथ 5.0 का इस्तेमाल किया गया है और यहाँ पे आपके नेक बैंड और स्मार्टफोन के बीच में कोई भी डिस्टर्बेंस नहीं, यानी कि लाइन ऑफ साइट प्रॉपर है, तो ये आपको लगभग 16 मीटर तक का रेंज प्रोवाइड कराता है। उसके बाद में कट ऑफ होना स्टार्ट हो जाता है। और अगर आपके नेक बैंड और स्मार्टफोन के बीच में कोई भी डिस्टर्बेंस है, खिड़की, दरवाजे, विंडो या कंक्रीट की वॉल, तो यहाँ पे आपको ज़्यादा से ज़्यादा मैक्सिमम सेवन मीटर तक का रेंज, मीटर की बात कर रहा हूँ, सेवन मीटर तक का रेंज प्रोवाइड कराता है। उसके बाद में कट ऑफ होना स्टार्ट हो जाता है। तो यहाँ पे ब्लूटूथ 5.0 वाले जितने भी ईयरबड हो गए या फिर नेक बैंड वगैरह हो गए, ये आपको इसी टाइप का रेंज आपको प्रोवाइड कराता है। दोस्तों अब बात करते हैं इसके कंट्रोल्स के बारे में। तो यहाँ पे आपको सारा कंट्रोल्स राइट हैंड साइड में देखने को मिल जाता है और यहाँ पे आपको वॉल्यूम प्लस माइनस का बटन मिलेगा जिसके थ्रू आप वॉल्यूम को एडजस्ट कर सकते हैं। इसी के थ्रू जो है ना आप म्यूजिक को आगे या पीछे जंप भी करा सकते हैं। बीच में आपको मल्टी फंक्शन बटन मिलेगा जिसके थ्रू आप इसे ऑन ऑफ कर सकते हैं, म्यूजिक को प्ले पॉज कर सकते हैं या फिर आप कॉल को रिसीव, रिजेक्ट या डिस्कनेक्ट कर सकते हैं और इसी के थ्रू आप वॉइस असिस्टेंट या फिर आप गूगल असिस्टेंट को एक्टिवेट कर सकते हो। यहाँ पे कंट्रोल जो है काफी अच्छी तरीके से काम कर रहा था, मुझे कोई इशू नहीं हुआ कंट्रोल्स में। वहीं पे एक दो चीजें मैं आपको और बताना चाहता हूं कि ये जो नेकबैंड है ये आपका डुअल पेयरिंग को भी सपोर्ट करता है, यानी कि आप एक ही टाइम में एक साथ में दो अलग-अलग डिवाइस के साथ में इस नेकबैंड को आप जो है ना कनेक्ट करके इस्तेमाल कर सकते हो। ये काफी अच्छा फीचर है। बट यहाँ पे आपको एक दो फीचर माइनस भी यहाँ पे मिलेंगे, जैसे कि इसका जो आपका ये ईयरबड्स देखेंगे ना, ये आपका मैग्नेटिक ईयरबड यहाँ पे आपको प्रोवाइड करा है। तो मैग्नेट जो है ठीक ठाक है, काफी ज्यादा स्ट्रॉन्ग नहीं कह सकते, बट ठीक ठाक आपको मिल जाता है। बट इसका जो है ना प्रैक्टिकल यूज आपको इस मैग्नेट का देखने को नहीं मिलेगा। इसे आप गले में इस तरह से डाल के जो है ना आप एक तरह से सेफ्टी पर्पस से तो इस्तेमाल कर सकते हैं कि कहीं नहीं जाएगा मैग्नेट की वजह से, बट इसका प्रैक्टिकल यूज नहीं है, यानी कि म्यूजिक को प्ले पॉज नहीं करता ये आपका, ना ही आपका कॉल को रिसीव रिजेक्ट करने के लिए, ऑन ऑफ करने के लिए, ऐसा कुछ भी नहीं है इसके अंदर में। साथ में कोई कॉल वगैरह आ रहा हो तो यहाँ पे आपको ये वाइब्रेट भी नहीं करता, तो यहाँ पे वाइब्रेशन का फीचर भी आपको देखने को नहीं मिलता। तो यहाँ पे ये चीजें हैं जो देखना चाहिए था इन्हें। बट अब चलिए बात करते हैं दोस्तों इसके गेमिंग के परफॉर्मेंस के बारे में। तो यहाँ पे मैं आपको चलिए रियल लाइफ में दिखाता हूँ गेमिंग में कैसा परफॉर्म करता है।
Contact with enemy. Lost the lead. Sniper! Tied for the lead.
We've taken the lead. UAV recon standing by. Repeat, UAV recon is standing by.
सो, ये थी इसकी गेमिंग की परफॉर्मेंस। अगर मैं आपको साफ-साफ बताऊं तो गेमिंग के अंदर में खासतौर पे जो नेट ओरिएंटेड गेम्स हैं इसके अंदर में आपको साफ-साफ पता चलेगा कि भाई हाँ इसके ऑडियो और वीडियो में सिंक्रोनाइजेशन की इशू है, यानी कि डिले आपको पता चल जाता है। बट हाँ, अगर आप यूट्यूब पे या फिर आप नेटफ्लिक्स पे या फिर अमेजॉन प्राइम पे इस टाइप के किसी भी वीडियो प्लेटफॉर्म पे आप कोई वीडियो देख रहे होंगे तो यहाँ पे आपको जो है ना डिले का बिल्कुल भी पता नहीं चलेगा। वहाँ पे काफ़ी अच्छी तरीके से ये काम कर रहा है। बट हाँ, गेमिंग में ये आपको डिले का पता चलेगा। गेमिंग के लिए मैं अब भी आपको सजेस्ट करूंगा कि आप वाइड वाला जो ऑप्शन होता है ना वो सबसे ज़्यादा बेस्ट होता है यहाँ पे। अब बात करते हैं इसके ऑडियो के परफॉर्मेंस के बारे में। तो यहाँ पे आपको 10 mm का डायनेमिक ड्राइवर का इस्तेमाल किया गया और इस ये आपको जो ना एसबीसी और एएसी ऑडियो कोडेक को सपोर्ट करता है। अब यहाँ पे अगर मैं बेस की बात करूँ तो यहाँ पे जो बेस है वो काफ़ी ज़्यादा हद तक इसको जो है ना काफ़ी मतलब थम्पी आपको बेस सुनने को मिल जाता है। एक बेस सेट टाइप का जो बंदा होता है ना या फिर एक कैजुअल यूज़र और एक नॉर्मल यूज़र होता है उसको इसका बेस काफ़ी ज़्यादा पसंद आएगा, क्योंकि इसके बेस में काफ़ी ज़्यादा थम्प है, काफ़ी ज़्यादा डीप भी आपको इसका बेस मिल जाता है। यहाँ पे हायर वॉल्यूम लेवल जो है ना मुझे ऐसा लगता है कि इसका बेस जो है ना उतना ज़्यादा रिचनेस आपको नहीं प्रोवाइड कराता है हायर वॉल्यूम लेवल पे। बट हाँ, आप इसको 75, 80, 85 वॉल्यूम लेवल पे सुनते हैं तो इसका बेस आपको काफ़ी ज़्यादा जो है ना वो अच्छा मतलब काफ़ी बेटर आपको फील कराता है compare to 100% volume level पे जब सुनते हैं। वहीं पे अगर मैं वो इसके वोकल्स या फिर ट्रिबल्स की सेपरेशन की बात करूं तो वो भी काफ़ी हद तक जो है काफ़ी ठीक है यहाँ पे। बट जो ट्रिबल्स है, जो हायर फ्रीक्वेंसीज है उसमें वही हायर जो वॉल्यूम लेवल पे आप सुनते हैं तो यहाँ पे कॉम्प्रोमाइज़ करते हुए मुझे यहाँ पे साफ-साफ पता चल रहा है। ओवरऑल इसके प्राइसिंग को देखते हुए जो है ना दोस्तों मुझे लगता है कि इसका ऑडियो का परफॉर्मेंस काफ़ी हद तक आपको सेटिस्फाई कर देगा एक नॉर्मल और एक कैजुअल यूजर के लिए। खासतौर पे आप अगर बेस हेड है तो उनको भी काफ़ी ज़्यादा सेटिस्फाई करेगा। तो यहाँ पे अगर मैं रेटिंग देना चाहूँ तो यहाँ पे आपको जो है ना 10 में से इसको जो है 8 स्टार दूंगा ऑडियो के अंदर में। अब फाइनली ये वैल्यू फॉर मनी है कि नहीं है, तो दोस्तों 1199 के प्राइस पॉइंट पे मुझे लगता है कि इसके अंदर में काफ़ी ऐसा कुछ है जो आपको सेटिस्फाई करेगा। जैसे इसका लुक जो है वो काफ़ी अट्रैक्टिव सा लुक आपको मिल जाता है। बिल्ड क्वालिटी स्पेशली जो इसका बिल्ड क्वालिटी ना इस प्राइस पॉइंट पे मुझे काफ़ी ज़्यादा पसंद आया है दोस्तों। वहीं पे आपको I P x five की वाटर सर्टिफिकेशन मिल जाती है, कनेक्टिविटी ब्लूटूथ की वो भी काफ़ी ज़्यादा अच्छी है। यहाँ पे हल्का सा मुझे लगता है कि बैटरी थोड़ा सा और ज़्यादा अच्छा हो सकता था और साथ में आपका जो है ना नेक बैंड वाइब्रेट नहीं कर रहा और मैग्नेटिक नहीं है, काम नहीं करता, ये एक दो माइनर सा पॉइंट मुझे यहाँ पे देखने को मिला है। बट ओवरऑल इसका ऑडियो का परफॉर्मेंस भी काफ़ी ज़्यादा अच्छा है। तो 1199 के प्राइस पॉइंट पे yes it's a value for money, आप इसके साथ में जा सकते हैं। बट हाँ, इसका जो रेगुलर प्राइसिंग है ना 1399 या फिर 1400, उस प्राइस पॉइंट पे आपको जो है ना मार्केट में और भी दो चार नेक बैंड मिलेंगे जो मुझे लगता है कि इससे बेटर बैटरी कैपेसिटी आपको देता है और बेटर फीचर्स के साथ में आपको मिल जाता है। तो 1400 के रेंज में आप दूसरा देख सकते हैं, बट हाँ 1199 के रेंज में it's a value for money आप जा सकते हैं। तो उम्मीद करता हूं वीडियो आपको पसंद आया हो। अगर आया तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके सपोर्ट जरूर कीजिएगा। और अगर आपको ये नेकबैंड परचेस करना है तो डिस्क्रिप्शन में लिंक डाल दूंगा, Affiliate जाके परचेस कर सकते हैं। दोबारा मुलाकात होगी, तब तक के लिए thank you, take care and bye bye.